दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे एक great American poet Walt Whitman की लाइफ को। Walt Whitman को अमेरिका के ग्रेटेस्ट पोएट्स में गिना जाता है। अमेरिकन लिटरेचर को पढ़ा जाए और उसमें Walt Whitman का नाम ना हो, ऐसा कभी हो नहीं सकता। आज मैं इन्हीं की लाइफ को डिस्कस करूँगा और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बताऊँगा इनकी लाइफ के, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए, सबसे पहले हमारे लिए जानना ये ज़रूरी है कि अमेरिकन लिटरेचर में दो बहुत बड़े मूवमेंट्स आए थे, एक ट्रांसेंडेंटलिज्म और दूसरा रियलिज्म। तो उन दोनों मूवमेंट्स, ट्रांसेंडेंटलिज्म और रियलिज्म के बीच के राइटर थे Walt Whitman, और यही वजह है कि इनकी राइटिंग्स में आज आप ट्रांसेंडेंटलिज्म और रियलिज्म दोनों का इन्फ्लुएंस देखोगे। दूसरा फैक्ट ये कि इनको फादर ऑफ फ्री वर्स भी बोला जाता है, जबकि इन्होंने अपने लाइफ टाइम में कभी भी फ्री वर्स को इन्वेंट नहीं किया था। इनसे पहले भी काफ़ी राइटर्स फ्री वर्स में लिखते आए थे, लेकिन Walt Whitman ने फ्री वर्स को जितना पॉपुलर किया किसी ने भी नहीं किया, ध्यान रखना। इसलिए अक्सर इन्हें फादर ऑफ फ्री वर्स कहा जाता है। तीसरी चीज़ ये कि इनके जीते जी इनके काफ़ी सारे वर्क्स कंट्रोवर्सी में फंसे रहे। खास करके इनका पोएट्री कलेक्शन था सबसे famous poetry collection Leaves of Grass, वो इनका हाईली सक्सेसफुल वर्क होने के बावजूद भी कंट्रोवर्सीज में घिरा रहा। और इसके अलावा Walt Whitman के लिए कहा जाता है कि अमेरिका को समझने के लिए आपको Walt Whitman को समझना पड़ेगा, इनके वर्क लीव्स ऑफ ग्रास को समझना पड़ेगा। अब ध्यान देना, बहुत काम की बात बताने जा रहा हूं कि अमेरिकन सिविल वॉर जब हुआ था, अमेरिकन सिविल वॉर जब हुआ था उस वक्त ये वॉशिंगटन डीसी चले गए थे। वहां पर इन्होंने वो सिविल वॉर के दौरान घायलों की सेवा की थी, जो लोग घायल हो गए थे उनकी सेवा की थी। इनको अमेरिकन प्रेसिडेंट अब्राहम लिंकन बहुत पसंद थे। जब उनका असैसिनेशन हो गया था अब्राहम लिंकन का, तो इनको गहरा झटका लगा था, आघात लगा था। फिर इन्होंने अब्राहम लिंकन के लिए कुछ फेमस पोएम्स लिखी, जैसे कि O Captain My Captain. O Captain My Captain बहुत ही फेमस पोएम है जो मैंने चैनल पर पढ़ा रखी है दोस्तों। वो आप पढ़ोगे तो बिल्कुल बोरिंग पोएम नहीं है, बहुत अच्छा लगेगा आपको उसको पढ़कर। और इसके अलावा एक फेमस पोएम और है, When Lilacs Last in the Dooryard Bloomed. ये जो मैंने नाम लिया, ध्यान देना, ये एक एलिजी है प्रेसिडेंट अब्राहम लिंकन के लिए, ये पूछा जा सकता है, ध्यान देना। और इस पोएम को फ्री वर्ड्स में लिखा गया है 206 लाइंस में, लेकिन पोएम की एक भी लाइन में डायरेक्टली इन्होंने अब्राहम लिंकन का नाम नहीं लिया है। एजरा पाउंड, जो कि एक फेमस मॉडर्न पोएट थे, उन्होंने इनके लिए लिखा है America's poet he is America, America के पोएट और यही अमेरिका है Walt Whitman के लिए। दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि अमेरिकन लिटरेचर में Walt Whitman क्यों इतने इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले तो जो पोएट्री लिखने की बाउंड्रीज हुआ करती थी पहले, उन बाउंड्रीज को Walt Whitman ने तोड़ दिया कि पोएट्री लिखने के ये किसी नियम को फॉलो नहीं करेंगे, बल्कि इनके दिल में जो आएगा वो लिखेंगे। इन्होंने पोएट्री को प्रोज की तरह लिखना शुरू किया, जैसे हम नॉवेल्स वगैरह लिखते हैं उसी स्टाइल में। और सबसे इंपॉर्टेंटली इन्होंने ओपनली डेथ के बारे में, सेक्सुअलिटी के बारे में, इवन प्रोस्टिट्यूशन के बारे में भी लिखना शुरू किया। इन्होंने अपने कलेक्शन लीव्स ऑफ ग्रास में भी लिखा है, प्रीफेस में लिखा है, the proof of a poet is that his country absorbs him as affectionately he absorbed it. अब इन सब के अलावा एक इंपॉर्टेंट बात और है, ज़्यादातर जगहों पर यह कहा जाता है कि Walt Whitman या तो होमोसेक्सुअल थे या फिर बाइसेक्सुअल थे। और ये अंदाज़ा भी कि होमोसेक्सुअल या बाइसेक्सुअल थे, ये अंदाज़ा भी इनकी राइटिंग्स को पढ़कर ही लगाया जाता है। आप पढ़िएगा इनकी वो famous poem O Captain My Captain को, उसकी लास्ट लाइन से ही आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ऐसा इनके लिए क्यों कहा जाता है। इन सब के अलावा अक्सर इनको अमेरिका का नेशनल पोएट भी बोला जाता है, क्योंकि इनमें नेशनलिज्म की जो भावना थी वो बहुत तगड़ी थी दोस्तों। आप इनकी poem song of my self को पढ़ोगे तो पता चलेगा, और इसी वजह से इनको फर्स्ट पोएट ऑफ डेमोक्रेसी भी बोला जाता है। इसलिए देखना, ये खुद को अपनी पोएट्री में किसी मसीहा की तरह दिखाना पसंद करते थे दोस्तों। आप देखना इनकी पोएम को आप पढ़ोगे तो ऐसा लगेगा जैसे ये खुद को मसीहा की तरह दिखा रहे हैं। एक ने तो ऐसा भी कहा था कि Walt Whitman के जन्म को लोग ऐसे सेलिब्रेट करते थे अमेरिका में जैसे क्राइस्ट का दोबारा जन्म हो गया हो। अब इनके करियर की बात की जाए तो 1836 से 1841 तक he had been a school teacher. इन्होंने स्कूल में भी पढ़ाया है 1836 से 1841 तक। फिर 1841 से 1847 तक इन्होंने अलग-अलग न्यूज़पेपर्स के लिए रिपोर्टर एडिटर का काम किया था। अब हम लोग इनके इंपॉर्टेंट वर्क्स पर नज़र डालते हैं दोस्तों। सबसे पहले तो फ्रैंकलिन एवांस, इस वर्क को इनिब्रिएट भी कहा जाता है, इनिब्रिएट के नाम से भी जाना जाता है। ये एक, ये इनकी नोवेल थी जिसको 1842 में विटमैन ने पब्लिश करवाया था। इस नोवेल के जरिए Walt Whitman ने अपने शुरुआती लाइफ को बताने की कोशिश की है कि उन्होंने राइटिंग को एज ए करियर क्यों चुना। इसका पूरा नाम है the Inebriate a tale of the times. अब गौर से सुनना दोस्तों। फिर 1846 में ये पब्लिश करवाते हैं अपनी एक फेमस स्टोरी को, the half breed नाम की स्टोरी को, जिसका पहले नाम था एरोटेप। अब इस स्टोरी के अंदर क्या खास है, ये कहानी है वॉरेन नाम के एक छोटे से गांव की जो मिसिसिपी रिवर के पास में बसा हुआ है। आपको पता है इस वर्क को पढ़कर आपको कैसा फील होगा कि Walt Whitman कितने बड़े सेलिब्रेटर थे, जो वेस्टर्न वाइट लोग जो हैं वो जो जगह जगह पर जाकर फैल रहे थे ना, जैसे उन्होंने अमेरिका में रेड इंडियंस को हटाकर अपने लिए जगह बना ली अमेरिका को, तो इस चीज़ को कितना सेलिब्रेट करते थे, सपोर्ट करते थे Walt Whitman. और इस कहानी में भी उन्होंने दिखाया है कि किस तरह नेटिव अमेरिकन लोगों के साथ में वाइट लोग आकर रहने लगे, इसलिए इस वर्क का नाम हाफ ब्रीड है।
फिर इनका फ़ेमस कलेक्शन आता है 1855 में the Leaves of Grass. Leaves of Grass को सात एडिशंस में डिवाइड किया गया है। इन सात एडिशंस को 1855 से 1891 तक पब्लिश करवाया गया था। ये दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क है इनका। इस वर्क के अंदर Walt Whitman सेलिब्रेट करते हैं अपनी फिलोसफी ऑफ़ लाइफ को, ह्यूमैनिटी को ह्यूमैनिटी को सेलिब्रेट करते हैं। वो रिलीजन पर इतना फोकस नहीं करते थे, स्पिरिचुअल मैनर्स पर इतना फोकस नहीं करते थे। Walt Whitman फोकस करते थे ह्यूमन बॉडी पर, इस मटेरियल वर्ल्ड पर। इसके अलावा ये डेमोक्रेसी को सपोर्ट करते थे और इक्वलिटी को सपोर्ट करते थे। ध्यान देना, ये इक्वलिटी को सपोर्ट करते थे। अब ये वर्क इतना कंट्रोवर्शियल था दोस्तों, जब ये वर्क पब्लिश हुआ था ना, उस वक्त Walt Whitman को अपनी नौकरी से निकाल दिया गया था, ये कहकर कि ये वर्क ऑफेंसिव है। इसके अलावा इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं, जैसे कि mainly health and training, drum taps, democratic vistas और भी बहुत सारे। उम्मीद करता हूँ आज की इस वीडियो से आपको कुछ नया जानने को मिला होगा दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।